हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप सिंधी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही मैद्वपून टॉपिक लेक्याई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ यह दो चमतकारी पत्तियां ही बहुत है दस दिन में लटकते पे होते हैं आपको यह जानकर आशिर होगा कि अम्रूत के पत्तों में मौझूद अद्वूत एंटी ऑक्सिडेंट एंटी वेक्टरियल और एंटी इंफ्लेमेंटरी गुर पाया जाते हैं जो कई तरह की स्वास्त समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं तो अचा बाल और स्वास्त की देख भाल के लिए अम्रूत की ताजी पत्तियों का रस और इससे बनी हुई चाय बहुत ही फायदेमन होती है आईए जान लेते हैं अम्रूत की पत्तियों के स्वास्त लाप के फायदे ये वजन में कमीलाती है अम्रूत की पत्तियां जटी लस्टार्ज को जापान में यह कुल्ड सेंट्रल इंस्टिट्यूट में अम्रूद के पत्तों से बनी चाई पर एक शोद क्या गया शोद में इसकर्स निकाला गया कि अम्रूद पत्ति से बनी चाई में इसके लावा यह सुक्रोज और मल्टोज को सूखने से शरीर को रोकती है जिसे शुकर का स्थर नियंत्रित रहता है अम्रूद की पत्ति से बनी चाई 12 सप्ता पीनी से इंसुलीन के उत्पादन में व्रिधी के बिना रक्त में शर्करा के स्थर को कम कर सकते हैं पाचन तंतर को दुरुस्त करती हैं यह पतियां अम्रूद की पतियां पाचन एंजायम के उत्पादन को बढ़ा कर पाचन तंतर को दुरुस्त रखने में मदद करता है शक्तिशाली एंटिवेक्टरियल एजेंट प्रभावी धंग से पेट के अस्तर में हानी कारत से को दूर कर सकता है अंगरुत की पतियों में गुण पाया जाते हैं यह वह 500 को खंशे निजात बिलाती है अमरूद की पतियां एंटिस्थ होने के कारिण वैक्टेरियास को दूर करने में मदद करती है मुहासे की समसे हमी ताजी पत्तियों को पीस कर दाग धबों के साथ मुहासों पर लगाएं नियमित रूप से ऐसा करने से धीरे-धीरे मुहासे की समसे दूर हो जाती है तो दोस्तों ये दी हमारी आज की वीडियो उमेद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ टिप सिंधी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्राब्लम हमारी सॉलिशन के साथ मैं आऊंगी रुजाना नयने घरे लोपचारों के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट र रहे खुश रहे थैंक यू